जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिसंबर माह के 3 दिसंबर और 4 दिसंबर के कुंभ राशिफल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, क्या शुभ योग बनेगा और वो आपकी दिनचर्या पर किस तरह से प्रभाव डालेंगे। शिक्षा, स्वास्थ्य, प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, नौकरी, दुकान, करियर, व्यापार, हर चीज़ के बारे में जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। तो चलिए सबसे पहले हम इन दो दिनों की तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। तो 3 दिसंबर की बात करते हैं। ये कृष्ण पक्ष की तृतीय तिथि है और इस दिन आर्द्र नक्षत्र रहेगा। गुरुवार का यह दिन है, भगवान विष्णु का प्रिय दिन है। इस दिन चंद्रमा मिथुन राशि में है, सूर्य वृश्चिक राशि में है और ज्येष्ठ नक्षत्र में प्रवेश कर चुके हैं। इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है अगले दिन तक, यानी पूरे दो दिनों तक ये सर्वार्थ सिद्धि योग चलने वाला है। और इस दिन का अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट से दोपहर बारह बजकर बत्तीस मिनट तक है। अब 4 दिसंबर की बात करते हैं तो ये 4 दिसंबर का दिन कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि है और पुनर्वसु नक्षत्र रहेगा जो कि दोपहर एक बजकर उनतालीस मिनट तक है। उसके बाद पुष्य नक्षत्र शुरू हो जाएगा जो बहुत ही शुभ नक्षत्रों में से एक माना जाता है। शुक्रवार का दिन है, यानी शुक्रवार के दिन अगर पुष्य नक्षत्र आता है तो माँ लक्ष्मी की कृपा का दिन होता है। इस दिन चंद्रमा सुबह तक मिथुन राशि में रहेंगे, उसके बाद कर्क राशि में चले जाएंगे। सूर्य जिस नक्षत्र वृश्चिक राशि में बैठे हुए हैं। सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है इस दिन भी पूरा दिन। और इस दिन का अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से दोपहर बारह बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगा। तो ये थी ग्रहों की स्थिति और शुभ योगों के बारे में। और अब ये आपकी दिनचर्या पर इन दो दिनों में किस तरह का प्रभाव डालेंगे, किस तरह का दिनचर्या को परिवर्तित करेंगे, चलिए विस्तार से जान लेते हैं। तो चंद्रमा आपके पंचम भाव में होंगे अगले दिन सुबह तक, यानी 3 दिसंबर को और 4 दिसंबर की सुबह तक आपके पंचम भाव में होंगे, उसके बाद छठे भाव में चले जाएंगे। तो दो भाव सक्रिय हुए। अब पंचम भाव आपका बड़ा अच्छा है, चंद्रमा की स्थिति बेहद अच्छी बनी हुई है। आपके जीवन में सुखों में वृद्धि लाने का काम करेंगे इस दिन चंद्रमा अगले दिन तक। और साथ ही सर्वार्थ सिद्धि योग भी बन रहा है जो आपके कामों को आगे बढ़ाने का, आपको हिम्मत देने का, आपके काम में को सफल बनाने का काम करेंगे। तो इन दोनों ही दिनों को एक तो फायदे वाला दिन जरूर कहा जा सकता है क्योंकि योग बहुत जबरदस्त है।
इन दो दिनों के अंतराल में अचानक से कुछ नए स्रोतों से धन प्राप्त होने के बड़े अच्छे योग हैं। ये ऐसा समय होगा जब चारों तरफ खुशी का माहौल बना रहेगा और इस राशि के छात्रों के लिए भी ये समय तरक्की के लिए अच्छे होंगे। तरक्की के लिए नए ऑप्शंस मिल सकते हैं आपको। तो कई मायनों में ये जो दिन है ये काफ़ी अनुकूल रिजल्ट देने वाला साबित होगा। इसमें आप धैर्य और संयम दोनों का परिचय देते हुए अपनी हर परिस्थिति का सामना कर पाएंगे, हर मुश्किल से निपट पाएंगे और अपने कार्यक्षेत्र में अपनी टीम और अपने जो साथ काम करने वाले लोग हैं उनके साथ मिलकर आगे बढ़ेंगे। अगर 3 दिसंबर के बात कर रहे हैं तो देखिए इस दिन सुयोग्य रिश्तों की प्राप्ति होगी और साथ ही स्वास्थ्य का इस दिन जरूर ध्यान रखना है। स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानी देखने को जरूर मिल सकती है, लेकिन प्रेम संबंधित चीज़ों में आपको अच्छा मिलेगा, अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। आपके आसपास भी प्रसन्नता भरा समय रहेगा। अब 4 दिसंबर को चंद्रमा आपके छठे भाव में आ जाएंगे। छठा भाव हालांकि रोग और शत्रु का भाव होता है, लेकिन यहाँ चंद्रमा की स्थिति आपके लिए अच्छी बनी हुई है। आपको शत्रुओं पर विजय दिलाएगी। शत्रुओं पर आप इस समय हावी रह सकते हैं। इस दौरान किसी सामाजिक कार्यक्रम में भाग लेने का अवसर आपको प्राप्त हो सकता है। इसीलिए आप एक काम तो जरूर ध्यान रखें कि किसी के काम में दखल ना दें। 4 दिसंबर के दिन अगर कोई अपने काम को कर रहा है तो उसमें बिल्कुल टांग ना अड़ाएं, दखल अंदाजी बिल्कुल ना करें, अपने काम से काम रखें। जो जैसा कर रहा है उसको वैसा करने दें, वरना आप मुश्किल में पड़ सकते हैं। इस चीज़ को आपको ज़रूर ध्यान रखना होगा। इस दौरान आप अगर परिवार में किसी की तबीयत खराब है, स्वास्थ्य में कुछ परेशानी है, तो डॉक्टर की सलाह आप जल्दी से लें तो अच्छा रहेगा। बाकी आपका जो प्रभाव क्षेत्र है उसमें वृद्धि होने वाली है। इस दिन लोग आपकी बात मानेंगे, आपसे पूछकर काम करेंगे। धन संबंधी मामलों के लिए भी ये दिन अनुकूल रहेगा, क्योंकि इस दिन भी सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है और दोपहर बाद इस दिन पुष्य नक्षत्र रहेगा, जो अच्छा नक्षत्र माना जाता है। सेहत जरूर थोड़ी नरम गर्म हो सकती है, लेकिन आपके कामकाज के सिलसिले में दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। जीवन साथी और बच्चों के साथ मनोरंजन में समय बीतेगा। नया कार्य व्यवसाय प्रारंभ करना चाहते हैं तो ज़रूर करें, लाभ की प्राप्ति होगी। अगर इंतज़ार कर रहे हैं कि कब शुरू करना है तो ये सही समय है, आप इस समय में शुरुआत कर सकते हैं। विवाह के योग भी बन रहे हैं, विवाह के ज़बरदस्त योग हैं। रिश्तों रिश्ता आ सकता है, रिश्ता पक्का हो सकता है, डेट फाइनल हो सकती है। तो इस तरह के कुछ आपके लिए अच्छे योग बने हुए हैं।
इस दौरान आप अपनी थोड़ी सी मेहनत और अतिरिक्त प्रयासों से अपनी जीवन शैली को बेहतर बना सकते हैं। आपकी मेहनत रंग लाएगी। आपके कार्यस्थल पर आप खुद को साबित करने के लिए जो कुछ नया करने की कोशिश करेंगे वो आपकी सफल होगी। तो इस तरह से आपका जो समय है वो कई तरह से निर्मित होगा। और ये समय देखिए, आपका जो आ, सही दिशा आपको अपनी पता है कि आप किस दिशा में जा रहे हैं या किस दिशा में आप काम कर रहे हैं, तो सही दिशा में कदम बढ़ाने से आपको लाभ तो होगा ही, साथ ही आप दूसरों को भी आगे बढ़ा पाएंगे, दूसरों को भी लाभ आप करा पाएंगे। तो उन लोगों के लिए भी अच्छा समय है जो आपसे जुड़े हुए हैं, और आपके लिए तो अच्छा समय है ही। विदेश में व्यापार करने का अवसर आपको प्राप्त हो सकता है। कोई दूर बैठा व्यक्ति आपको इनवाइट कर सकता है अपने साथ काम करने के लिए, विदेश बुलाने के लिए। और साझेदारी के साथ जो संबंधित व्यवसाय है उनमें भी लाभ दिखाई दे रहा है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में अपने संपर्क मधुर बनाने की कोशिश ज़रूर करें। देखिए, अगर आप एक बिजनेसमैन हैं, चाहे आप छोटा व्यापार करते हैं चाहे आप बड़ा व्यापार करते हैं, तो सबसे ज़्यादा तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से संपर्क बनाएं और उन संपर्कों को मधुर बनाकर चलें। ये आपको ऊंचाई तक लेकर जा सकता है जितना मधुर संबंध आप बनाकर चलेंगे। करियर संबंधित लाभ अच्छे होने की आशंका आपके लिए बनी हुई है। इसीलिए कहते हैं कि लोगों से, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से मिलें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से संपर्क करें ताकि उनसे लाभ आपको प्राप्त हो सके। तो कुल मिलाकर ये दो दिन आपके लिए अच्छे रहेंगे, आपको प्रसन्नता दिलाने वाले रहेंगे, प्रसन्नता देने वाले रहेंगे, आपके वातावरण को बड़ा अच्छा करके रखेंगे। और गुरुवार का दिन है और शुक्रवार का दिन है, तो इन दो दिनों में आप एक तो किसी पीली चीज़ का गुरुवार के दिन आप मिठाई बांटें या फिर पीला टीका लगाकर आप घर से बाहर निकलें। और शुक्रवार के दिन आप माँ लक्ष्मी की पूजा अर्चना करना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।